दोस्तो नमस्कार इस साल सरदार पटेल की जैनती और अधिक विसेस है 130 करोड भारतियों के आसिरवाद से आज स्टेचू आफ यूनिटी का उदगाटन किया जा रहा है नर्मदा के तट पर स्थित श्टेचू आफ यूनिटी दुनिया की सबसे उची परतिमाव में से एक है धरति पुत्र सरदार पटेल हमारा सिर गर्व से उचा करने के साथ हमें द्रडिता परदान करेंगे हमारा मार्क दर्शन करेंगे और हमें प्रेड़ना देते रहेंगे जड़र के ख़itarian करेंगे भंगे द हमें तर्शन करेंगे यह परिखने करेंगे ने कि लूजने निरह कोड़ने, मिलेवान खाइड नहीं है, लोगर में ड्रेजी के लोगर, नहीं है। देख़ें ल्गर करो देख़ा, जार्ची तर फिर देख़ें बिलेखें इसेंदा यह इर्वरिं सुरम नमदादू इसे जेरा नाली आगिसें आरवे मोगिलाई मागयाई पोईवगिताउ इसेंदा यह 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 इस शर्मोल करना शट्यम्या कि लुप मुर रखरिर मुन शुष्टी करेचान वुट लुट लुट कि लजडी विदे खिघली विदे खारी मुट लुट भरं उपर भर्या क्रीज हाils को लुट लुट लोनी अपलो सुरृ जिरह prepare आ। के लुट लुट рокणि करेच्हान पार आहीं स्क्रावर। कर दो कर दो कर दो कर दो मैं 21 अक्तुबर 2013 के उस दिन को याद करता हूँ जब हमने इस महत्व कांक्सी प्रियोजना की आधार सिला रखी थी रिकॉर्ड समय में एक इतनी बड़ी प्रियोजना तयार हो गई और परतेग भारतिये को इससे गोरवानवित होना चाहिए सरदार पटेल एक ऐसी महान सक्षियत थे जिनकी भूमिका भारतिय स्वतंतरता संग्राम में महत्व पुरून रही वह एक ऐसे राजनेता थे जो सदेव किशानों के कल्यान के लिए परतिबद रहे सरदार पटेल को आधुनिक भारत के निर्माता के रूब में याद किया जाता है स्टेचो आफ यूनिटी दिलों की एकता और हमारी मात्र भूमी की भोगौलिक एक जुटता का परतीक है ये याद दिलाता है कि आपस में बटकर साइध हम डटकर मुकाबला ना कर पाएं एक जुट रहकर हम दुनिया का सामना कर सकते हैं और विकास और गौरव की नई उचाईयों को छू सकते हैं